नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Poor Movie Goer पे। दोस्तों, हर साल Filmfare Awards होते हैं और इस साल 2021 का भी Filmfare अवार्ड हो चुका है और इस बार दोस्तों थोड़ा सा भी हल्ला नहीं रहा Filmfare Awards का। अब क्यों नहीं रहा इसके पीछे तो मुझको कोई खास कारण अभी तक पता नहीं चल पाया है, लेकिन दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि फिल्मफेयर अवार्ड 2021 में कौन-कौन सी फिल्मों को और किन लोगों को अवार्ड्स दिया गया। वैसे तो दोस्तों ये जो अवार्ड शोज़ होते हैं यहाँ पर काम ये होना चाहिए कि जो अच्छी फिल्में आई थी, जिन्होंने अच्छा काम किया था, उनको अप्रिसिएट करना चाहिए। लेकिन दोस्तों यहाँ पर कुछ अलग ही धंधा चलता है, कुछ अलग ही बिजनेस चलता है और कुछ अलग ही चीज़ों को अप्रिसिएट करने के लिए फिल्मफेयर वाले अवार्ड्स देना स्टार्ट कर चुके हैं। That's why दोस्तों साल 2019 में 13 अवार्ड सिर्फ गली बॉय को दिए गए थे, तो इस बार साल 2021 में 7 अवार्ड सिर्फ थप्पड़ मूवी को दिए गए हैं। तो दोस्तों अब मैं बात करने वाला हूं पूरे लिस्ट के बारे में। ये मेरे हाथ में पूरा का पूरा लिस्ट मौजूद है। अब मैं एक एक करके आप लोग को सुनाने वाला हूं कि कौन-कौन से अवार्ड्स किस किस को दिए गए। सबसे पहले दोस्तों बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है थप्पड़ को। उसके बाद दोस्तों बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है ओम रावत को तानाजी द अनसंग वॉरियर के लिए। उसके बाद दोस्तों बेस्ट एक्टर मेल, ये अवार्ड दोस्तों दिया गया है इरफान खान सर को। दोस्तों ये फिल्म उनकी जो आई थी अंग्रेजी मीडियम, उसके लिए मिला है। और उसके बाद दोस्तों बेस्ट एक्टर फीमेल, ये अवार्ड दोस्तों तापसी पन्नू को मिला है थप्पड़ के लिए। उसके बाद दोस्तों बेस्ट एक्टर क्रिटिक्स, ये अवार्ड मिला है अमिताभ बच्चन को गुलाबो सिताबो के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस क्रिटिक्स, ये अवार्ड दोस्तों मिला है टिलोत्तमा सोम सर मूवी के लिए। उसके बाद दोस्तों best actor in supporting role, ये अवार्ड मिला है सैफ अली खान को तानाजी द अनसंग वॉरियर के लिए। Best actor supporting role female, ये अवार्ड मिला है फारूक जफर गुलाबो सिताबो के लिए। उसके बाद दोस्तों बेस्ट स्टोरी का अवार्ड मिला है थप्पड़ को। बेस्ट स्क्रीन प्ले का अवार्ड मिला है रोहेना गेरा सर फिल्म के लिए। उसके बाद दोस्तों बेस्ट डायलॉग का अवार्ड मिला है गुलाबो सिताबो को। बेस्ट डेब्यूट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है राजेश कृष्णन को लूटकेस फिल्म के लिए। Best debut female Alaya furniture वाला को मिला है जवानी जाने मन के लिए। और मेरे हिसाब से उनका जो काम था, अलाया फर्नीचर वाला का जो काम था जवानी जाने मन में, काफ़ी अच्छा था। ऐसा महसूस ही नहीं हो रहा था कि वो पहली फिल्म में काम कर रही हैं। That's why ये अवार्ड वो डिज़र्व करती थी, उनका काम मुझको अच्छा लगा था फिल्म जवानी जाने मन में। उसके बाद दोस्तों बेस्ट म्यूजिक एल्बम का अवार्ड मिला है लूडो को। अगेन ये एक बहुत ही अच्छा काम है क्योंकि लूडो का जो म्यूजिक था बहुत ही ज़बरदस्त था। उसके बाद दोस्तों बेस्ट लिरिक्स का जो अवार्ड है वो दोस्तों गुलजार साहब को मिला है छपाक फिल्म के लिए। और दोस्तों छपाक फिल्म के गाने काफ़ी अच्छे थे, गानों के लिरिक्स भी काफ़ी अच्छे थे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बेस्ट प्लेबैक सिंगर मेल, ये अवार्ड मिला है दोस्तों राघव चैतन्य को एक टुकड़ा धूप सॉन्ग के लिए, जो कि सॉन्ग है थप्पड़ मूवी का। और बहुत ही दुख के साथ मुझको कहना पड़ रहा है कि मैंने थप्पड़ मूवी देखी थी, लेकिन ये गाना कब आता है कब नहीं मुझको याद भी नहीं है।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बेस्ट प्लेबैक सिंगर फीमेल ये अवार्ड दोस्तों मिला है आशीष कौर को मलंग के लिए। और दोस्तों मलंग फिल्म अगर आप लोगों ने देखी होगी तो आपको याद होगा कि मलंग फिल्म के जितने भी गाने थे बहुत ही ज़बरदस्त थे। मोहित सूरी के फिल्म में गाने बहुत ही ज़बरदस्त होते हैं। उसके बाद दोस्तों लाइफ टाइम अचीवमेंट का अवार्ड मिला है इरफान सर को। बेस्ट एक्शन का अवार्ड मिला है तानाजी द अनसंग वॉरियर को। बेस्ट बैकग्राउंड स्कोर का अवार्ड दोस्तों यहाँ पर थप्पड़ को दिया गया है। और थप्पड़ में किस प्रकार का बैकग्राउंड स्कोर था मुझको याद ही नहीं है, लेकिन हाँ तानाजी द अनसंग वॉरियर का जो बीजीएम था रा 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 रा, वो मुझको आज भी याद है, जबकि उस फिल्म को देखे हुए एक साल से भी ज़्यादा हो चुके हैं। उसके बाद दोस्तों बेस्ट सिनेमेटोग्राफी का अवार्ड मिला है गुलाबो सिताबो को। Gulabo Sitabo made by Shoojit Sircar film दिखने में अच्छी लग रही थी, अमेजॉन प्राइम पर रिलीज ये फिल्म की गई थी। उसके बाद दोस्तों बेस्ट कोरियोग्राफी ये मिला है दिल बेचारा को। बेस्ट कॉस्ट्यूम डिज़ाइन ये मिला है गुलाबो सिताबो को। बेस्ट एडिटिंग ये अवार्ड दोस्तों थप्पड़ को मिला है। मतलब कि क्या बोल सकते हैं, थप्पड़ को बहुत सारे अवार्ड्स दिए गए हैं, सात अवार्ड्स दिए गए हैं। उसके बाद दोस्तों बेस्ट प्रोडक्शन डिज़ाइन गुलाबो सिताबो को, बेस्ट साउंड डिज़ाइन थप्पड़ को और आखिर में best VFX Tanhaji the unsung warrior को। तो दोस्तों कुल मिला जुला कर यहाँ पर सेवन अवार्ड सिर्फ थप्पड़ मूवी को दिए गए। Best film Thappad, best story Thappad, best BGM Thappad, best editing Thappad, best sound design Thappad, best actress Taapsee Pannu Thappad, best playback singer male ये भी थप्पड़ को। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं बेस्ट फिल्म का अवार्ड जो थप्पड़ को दिया गया वो तो मुझको बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। थप्पड़ से कहीं गुना ज़्यादा अच्छा फिल्म आई थी कंगना रनावत की पंगा, जहां पर सच में फेमिनिज्म की बात आपको देखने को मिलती है, जहां पर सच में ज़बरदस्त एक्टिंग आपको देखने को मिलती है, जहां पर सच में एक एंगेजिंग स्टोरी आपको देखने को मिलती है, जहां पर सच में एंटरटेनमेंट आपको देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों उस फिल्म का इस अवार्ड शो में जिक्र भी नहीं किया गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो बेस्ट स्टोरी का अवार्ड दिया गया है थप्पड़ को, इससे मैं पूरी तरीके से नाखुश हूँ, क्योंकि दोस्तों थप्पड़ फिल्म की जो स्टोरी थी ऐसा महसूस हो रहा था कि उस फिल्म में कोई स्टोरी ही नहीं है। मतलब कि एक लड़की है जिसके पति ने उसके ऊपर हाथ उठा दिया, अब वो लड़की पूरी तरीके से अपने पति को छोड़ना चाहती है, बस इसी चीज़ के ऊपर पूरी फिल्म घूमती है। तो यहाँ पर स्टोरी की बात ही क्या है, लेकिन फिर भी बेस्ट स्टोरी का अवार्ड इनको मिला है। और साथ ही साथ बेस्ट बीजीएम, दोस्तों बेस्ट बीजीएम का अवार्ड अगर किसी को मिलना चाहिए था तो आई थिंक तानाजी को मिल सकता था। तानाजी का जो बीजीएम था बहुत ही ज़बरदस्त था, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं हुआ है। उसके बाद दोस्तों बेस्ट एडिटिंग का भी अवार्ड यहाँ पर थप्पड़ को दिया गया। और अगर आप लोगों ने थप्पड़ फिल्म देखी होगी तो आपको महसूस हुआ होगा कि वहाँ पर कई सारे सीन्स बार बार रिपीट होते हैं। जैसे कि एक न्यूज़पेपर वाला आता है, पेपर फेंक के जाता है, ये सीन करीब तीन से चार बार फिल्म में रखा गया है। और साथ ही साथ तापसी पन्नू किचन में जा रही है, चाय बना रही है, ये सारे सीन्स बार बार रिपीट होते हैं। लेकिन फिर भी एक ऐसी फिल्म को बेस्ट एडिटिंग का अवार्ड मिला है जो कि दोस्तों अपने आप में ही एक सवाल उठाता है कि आखिर क्या सोचकर इस फिल्म को बेस्ट एडिटिंग का अवार्ड मिला। आई थिंक दोस्तों ये जो अवार्ड्स होते हैं best editing, best sound design, और बेस्ट बीजीएम, ये I think किसी भी फिल्म को दे दिया जाता है। मतलब कि अगर कोई फिल्म का नाम आ गया बेस्ट फिल्म में तो उसको बेस्ट एडिटिंग भी थमा दो, उसको बेस्ट बीजीएम भी थमा दो, उसको बेस्ट साउंड डिज़ाइन भी थमा दो, हर चीज़ थमा दो। तो दोस्तों कुल मिला जुलाकर इस बार के जो अवार्ड्स हैं, सिर्फ अगर थप्पड़ को छोड़ दिया जाए तो बाकी कई सारे अवार्ड्स मुझको काफ़ी सही लगे। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर इरफान सर को बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया, लाइफ टाइम अचीवमेंट का अवार्ड दिया गया और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर अमित जी को गुलाबो सिताबो के लिए बेस्ट एक्टर का जो अवार्ड मिला है वो भी दोस्तों काफ़ी मुझको सही लगा। बेस्ट एक्टर क्रिटिक्स का अवार्ड मिला है क्योंकि दोस्तों उनका जो काम था गुलाबो सिताबो में काफ़ी ज़बरदस्त था और इस उम्र में उन्होंने जिस तरीके का परफॉर्मेंस दिया था उस फिल्म में वो दोस्तों काबिल तारीफ था। उसी के साथ दोस्तों यहाँ पर जो बेस्ट म्यूजिक एल्बम का जो अवार्ड लूडो को दिया गया है वो भी दोस्तों काफ़ी मुझको सही लगा। बेस्ट लिरिक्स का जो यहाँ पर अवार्ड दिया गया है गुलजार साहब को, वो भी दोस्तों काफ़ी सही है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अगर मैं बात करूँ बेस्ट डायलॉग के बारे में तो दोस्तों बेस्ट डायलॉग का अवार्ड I think Tanaji को मिलना चाहिए था, लेकिन दोस्तों वो अवार्ड यहाँ पर गुलाबो सिताबो को दिया गया है। और I think Gulabo Sitabo में कोई उतने भी खास या बेहतरीन डायलॉग्स नहीं थे, लेकिन फिर भी अब क्या कहा जा सकता है। तो दोस्तों कुल मिला जुला कर ये था साल 2021 Filmfare Awards का पूरा लिस्ट। और अगर आप लोगों को इस वीडियो से कुछ भी जानकारी मिली या आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो आप लोग हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। मैं फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।